जय हिंद साथियों, नमस्कार। Triple C crash course 500 MCQ series का आज Part-2 है। प्रीवियस क्लास में हमने ट्रिपल सी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए थे। आज उसी सीक्वेंस को हम आगे बढ़ाते हुए आपको बताएंगे ट्रिपल सी एग्जाम में पूछे जाने वाले अति महत्वपूर्ण प्रश्न। जिनका भी ट्रिपल सी का एग्जाम है वो ट्रिपल सी क्रैश कोर्स की इस सीरीज को आज ही ज्वाइन कर लें, जो कल से स्टार्ट हुई है, जिसके अंतर्गत 500 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का कलेक्शन आपको मिलेगा और आपकी यह क्लासेस हर शाम को 7:30 बजे ऐसे ही आपके अपने चैनल abhay excel computer पर चलती रहेंगी। तो जिनका भी एग्जाम है आज ही ज्वाइन कर ले इस क्रैश कोर्स को। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास, क्योंकि सीधी बात नो बकवास, यही है अभय एक्सेल की class. Let's begin in this topic. दोस्तों पहला प्रश्न है आपका, आईपी डेटाग्राम की कुल लंबाई 65,535 बाइट होती है और आपके ऑप्शन से हैं ट्रू या फॉल्स। इन सभी प्रश्नों को आप मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर्स देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। दोस्तों क्लास को स्टार्ट करने से पहले या फिर ये कहें कि आंसर देने से पहले एक बार आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि जो स्टूडेंट्स क्लास से नहीं जुड़ पाए हैं वो फटाफट क्लास से जुड़ जाएं और आसानी से ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप कर सकें। तो बताइए आईपी डेटाग्राम की कुल लंबाई क्या 65,535 बाइट होती है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए ट्रू, बिल्कुल सही है। अब देखते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन। यूआरएल का अधिकतम साइज कितना होता है? यूआरएल क्या है आप सभी जानते हैं। ट्रिपल सी एग्जाम में यूआरएल का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर होता है और आपके ऑप्शन से ये रहे आपकी स्क्रीन पर 256, 2048, 1024 या 512। बताइए यूआरएल का अधिकतम साइज कितना होता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी 2048। यूआरएल में अधिकतम 2048 कैरेक्टर हो सकते हैं। अब नेक्स्ट, सोशल मीडिया लॉगिन करने की प्रक्रिया क्या है? सोशल मीडिया के अंतर्गत चाहे आप फेसबुक का उपयोग कर रहे हो, इंस्टाग्राम का उपयोग कर रहे हो या फिर ट्विटर का उपयोग कर रहे हो, अगर आपने वहां पर अपनी आईडी बना रखी है तो वहां पर आपको लॉगिन करने का एक प्रोसेस मिलता है। अब लॉगिन किस माध्यम से करते हैं वही आपको यहां पर बताना है और आपके ऑप्शन हैं नन ऑफ these. पहला ही ऑप्शन नन ऑफ these. कभी-कभी ट्रिपल सी एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन पूछा जाता है कि पहले में ही नन ऑफ these लिखा होता है, बाकी के अलग में ऑप्शंस दिए होते हैं।
बी है आपका इंटर डेट ऑफ बर्थ, मतलब आप अपनी डेट ऑफ बर्थ पुट करके लॉगिन कर सकते हैं, अपना फुल नेम करके कर सकते हैं, या फिर आईडी और पासवर्ड डालने पर ही लॉगिन होगा। तो लॉगिन करने का जो प्रोसेस है उसके अंतर्गत आपको अपनी आईडी और पासवर्ड, जो भी आपकी आईडी है और पासवर्ड है वो आपको पुट करनी होगी है। तो इसका राइट आंसर होगा option D, enter ID and password. ठीक है, समझ गए। अब नेक्स्ट, गूगल का किफायती वीआर समाधान क्या है? वीआर का मतलब वर्चुअल रियलिटी है ना। ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है कि वीआर का फुल फॉर्म क्या है, तो वर्चुअल रियलिटी होता है। और आपके ऑप्शंस ये रहे आपकी स्क्रीन पर, Google plastic, Google cardboard, Google box या फिर गूगल व्यूअर। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो गूगल का किफायती वीआर समाधान गूगल कार्डबोर्ड होता है। Option B is right. अब नेक्स्ट, बिग डेटा एनालिसिस की क्या विशेषता है? ट्रिपल सी का लास्ट चैप्टर है overview of future skill and cyber security का। फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सिलेबस में आपको क्या-क्या पढ़ना है और कैसे कम समय में तैयारी करके आप ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप कर सकते हैं, तो उसे भी आप देख लीजिएगा। और ट्रिपल सी की तैयारी अगर आप एक वीडियो से करना चाहते हैं तो उसके लिए ट्रिपल सी की 1100 प्रश्नों की महामैराथन क्लास को आप जरूर देखिएगा। तो यहां पर पूछा है कि बिग डेटा एनालिसिस की क्या विशेषता है और ऑप्शन है आपकी स्क्रीन पर ओपन सोर्स, मापनीयता, डाटा रिकवरी या उपरोक्त सभी। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, क्योंकि ओपन सोर्स, मापनीयता और डाटा रिकवरी ये सारी चीजें हमें मिल जाती हैं बिग डेटा एनालिसिस के अंतर्गत। Option D is right. अब नेक्स्ट, कार्ड का पूर्ण रूप क्या है? What is the full form of C A R D? बताइए कार्ड का फुल फॉर्म क्या है? आपके ऑप्शन से हैं centre for agriculture and rural development, communicate action for rural development, computer aided research and development या फिर उपरोक्त सभी। बताइए कार्ड का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा option C, computer aided research and development. ठीक है, कार्ड का full form option C, computer aided research and development. अब नेक्स्ट, कैल्क में सेल की चौड़ाई बढ़ाने की शॉर्टकट की क्या है? मीन्स जब हम libre office calc का उपयोग करते हैं तो वहां पर कोई भी सेल है, अगर सेल की जो विड्थ है उस विड्थ को हम बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग करते हैं बताइए।
ऑप्शंस यहां पर मैंने मिस कर दिया, ऑप्शन बताना ही भूल गया था। Alt plus right arrow, control plus right arrow, alt plus right arrow या फिर शिफ्ट प्लस लेफ्ट एरो। यहां पर ये दो बार हो गया है, alt plus right arrow, alt plus right arrow. यहां पर शिफ्ट प्लस राइट एरो आप कर लीजिए, समझ लीजिएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A, alt plus right arrow. ठीक है, आल्ट प्लस राइट एरो के माध्यम से आप किसी भी सेल की चौड़ाई को बढ़ा सकते हैं। वहीं पर यह क्वेश्चन पूछ लेता है कि किसी भी सेल की चौड़ाई को कम करने की शॉर्टकट की क्या है, तो आल्ट प्लस लेफ्ट एरो की मदद से आप सेल की चौड़ाई को कम कर सकते हो। अब नेक्स्ट, क्रेडिट कार्ड का दूसरा नाम क्या है? Debit card, cheque card, plastic money या ऑल ऑफ द अबव। बताइए। तो क्रेडिट कार्ड का दूसरा नाम क्या होता है, फटाफट कमेंट करके बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्लास्टिक मनी। ठीक है, क्रेडिट कार्ड को हम प्लास्टिक मनी के नाम से भी जानते हैं। अब नेक्स्ट, ब्लॉकचेन में जुड़े सभी नोड्स के पास सारे लेन देन की जानकारी होती है, ट्रू या फॉल्स? क्या ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के अंतर्गत जितने भी नोड्स जुड़े होते हैं उनके पास सभी लेन देन की जानकारी होती है? तो बिल्कुल आपका सही है, ऑप्शन ए इज राइट। ठीक है, अब नेक्स्ट, कट, कॉपी और पेस्ट जैसे कमांड किस मेनू में पाए जाते हैं? बताइए। In which menu are commands like cut, copy and paste? तो कट, कॉपी और पेस्ट का ऑप्शन हमें मिलता है एडिट, व्यू, इंसर्ट या फिर फाइल। फटाफट कमेंट करिए। तो इसका राइट आंसर होगा option A, edit menu. Edit menu में कट, कॉपी, पेस्ट का ऑप्शन मिलता है। कट की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस एक्स, कॉपी करने की कंट्रोल प्लस सी और पेस्ट करने की कंट्रोल प्लस वी होती है। दोस्तों जो क्वेश्चंस यहां पर हम डिस्कस कर रहे हैं ये जो हमारी 2000 क्वेश्चंस की पीडीएफ है वहां पर अपडेट कर दिए गए हैं। जिन्हें भी ई बुक की आवश्यकता है वीडियो के नीचे दी गई 2000 क्वेश्चंस की पीडीएफ की लिंक के द्वारा आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। आपकी ईमेल पर आपको तुरंत वह पीडीएफ मिल जाएगी। अब देखते हैं next question, C W R stand for. C W R का फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन ये रहे आपकी स्क्रीन पर, continuous web reader, continuous web radar, continuous web radar या फिर इनमें से कोई नहीं। अब ऑप्शन बी और ऑप्शन सी में पढ़ने में तो देखिए वही है कंटिन्यूअस वेब रडार, लेकिन यहां पर वेब का मतलब तरंग डब्ल्यू ए वी ई और यहां पर वेब ये वेब ब्राउजर वाला है ना डब्ल्यू ई बी, तो ये स्पेलिंग में थोड़ी सी यहां पर चेंजिंग है, तो आप ध्यान दीजिएगा। ट्रिपल सी एग्जाम में कई बार ये कंफ्यूजन हो जाती है, हम लोग जल्दबाजी में स्पेलिंग को नहीं देखते हैं और बस पढ़ते हैं, टिक करके आगे बढ़ जाते हैं। तो यहां पर इसका राइट आंसर क्या होगा फटाफट कमेंट करके बताइए।
तो इसका राइट आंसर होगा option B continuous wave radar. ठीक है, अब next, Richard Stallman FSF के संस्थापक हैं। कल बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि सर क्वेश्चन को हिंदी और इंग्लिश दोनों में रखिए, तो यहाँ पर मैंने कोशिश की है कि क्वेश्चंस को हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखें ताकि किसी भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत ना हो। तो क्या रिचर्ड स्टॉलमैन एफएसएफ के संस्थापक हैं? बताइए, ट्रू या फॉल्स। एफएसएफ है क्या? इसका फुल फॉर्म भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो एफएसएफ का फुल फॉर्म होता है फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन, या एक ऐसी संस्था है जो हमें मुफ्त में सॉफ्टवेयर उपलब्ध कराने का काम करती है और बिल्कुल सही है, इसका जो आविष्कारक है वो रिचर्ड स्टॉलमैन ही हैं। अब नेक्स्ट, वर्ल्ड या देश में प्रयोग होने वाला नेटवर्क किसका उदाहरण है? आपके ऑप्शन हैं पैन, लैन, मैन या फिर WAN. Chapter six introduction to internet and W W W के अंतर्गत टॉपिक है आपका कंप्यूटर नेटवर्क, जिसके अंतर्गत लैन, मैन और वैन मैंने आपको काफी एक्सप्लेन करके पढ़ाया है, जिसके लिए आपको विजिट करना होगा चैनल को, प्लेलिस्ट मिलेगी triple C complete course in Hindi की, वहां पर चैप्टर वाइज ट्यूटोरियल आपको मिल जाएंगे। तो वर्ल्ड या देश में प्रयोग होने वाला जो नेटवर्क है वो किसका उदाहरण है? तो वैन का उदाहरण होता है। ऑप्शन डी इज राइट. अब यहां पर इन चारों के बारे में समझा देता हूं क्योंकि इनसे काफी सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे आते हैं। जैसे कि पैन का फुल फॉर्म क्या है, तो इसका फुल फॉर्म होता है personal area network. Triple C exam में फुल फॉर्म भी काफी मात्रा में पूछे आते हैं। तो पैन का पर्सनल एरिया नेटवर्क, लैन का लोकल एरिया नेटवर्क, मैन का मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क और वैन का होता है वाइड एरिया नेटवर्क। लैन का उपयोग कहां पर होता है? तो किसी ऑफिस या किसी बिल्डिंग में लैन का उपयोग किया जाता है। मैन का कहां पे होता है? तो किसी शहर या किसी क्षेत्र में इसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, समझ गए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेटवर्क एड्रेस आमतौर पर आईपी एड्रेस के उपसर्ग के रूप में एक कोडेड हैं, ट्रू या फॉल्स? क्या नेटवर्क एड्रेस सामान्यतः आईपी एड्रेस के उपसर्ग के रूप में एक कोडेड होते हैं, ट्रू या फॉल्स? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए ट्रू। अब नेक्स्ट, libre office calc में लास्ट सेल का एड्रेस क्या होता है? दोस्तों ट्रिपल सी एग्जाम में अब एमएस ऑफिस से क्वेश्चन नहीं आते हैं, इसीलिए आपको libre office ही पढ़ना है, एमएस ऑफिस नहीं पढ़ना है। और आपके ऑप्शंस हैं एक्स एफ डी दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर, ए एम जे दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर, ए एम जे दस सौ चौबीस या एक्स एफ डी दस सौ चौबीस।
तो libre office calc में सेल एड्रेस पूछा है लास्ट वाले का। सेल एड्रेस कैसे बनता है अगर आपको ये पता होगा तो आसानी से आप आंसर दे सकते हैं। ये आपका कॉलम नंबर और रो नंबर से मिलकर बनता है। तो लास्ट सेल जो है उसका जो कॉलम नंबर है वो है ए एम जे और लास्ट रो का दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर है। मीन्स लास्ट रो आपकी यही होती है। तो इसका राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन बी ए एम जे दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर। अब इससे संबंधित एक क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में यह पूछा जा सकता है कि libre office calc में अंतिम रो कौन सी है या टोटल रो की संख्या कितनी है, तो दस लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ छिहत्तर होती है। अब नेक्स्ट, इंटरनेट पर प्रत्येक साइट का विशेष आईपी एड्रेस और एक संबंधित नाम होता है जिसे क्या कहते हैं। मीन्स इंटरनेट पर आप कोई भी वेबसाइट देखते हैं तो सबका एक विशेष आईपी एड्रेस होता है और उसका एक संबंधित नाम होता है जिसे हम किस नाम से जानते हैं। ऑप्शन हैं इंटरनेट लोकेटर, पैकेट हस्ताक्षर, डोमेन नेम या एस आई सी नेम। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी डोमेन नेम। ठीक है, डोमेन नेम होता है जो किसी वेबसाइट के आईपी एड्रेस के साथ यूनिक होता है। अब नेक्स्ट, बिना सब्जेक्ट के हम ईमेल भेज सकते हैं। क्या हम कोई भी ईमेल बिना सब्जेक्ट के भेज सकते हैं? ट्रू या फॉल्स? ईमेल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इलेक्ट्रॉनिक मेल होता है और बिल्कुल सही है, हम बिना सब्जेक्ट के ईमेल भेज सकते हैं। ऑप्शन फर्स्ट इज ट्रू. ठीक है, नोट कर लीजिएगा। अब नेक्स्ट, सिस्टम को अंतिम बार कब बूट या बंद किया गया था यह जानने के लिए किस कमांड का उपयोग करते हैं? Which command do you use to find out when the system was last booted और shut down? Triple C exam में लाइनक्स और यूनिक्स की कमांड से संबंधित काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसीलिए जो ई बुक मैंने बनाई है वहां पर एक कंप्लीट पैकेज आपको दिया है। आपके ऑप्शंस ये हैं आपकी स्क्रीन पर, last time shut down, last boot, last या फिर लास्ट बूट। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी लास्ट। ठीक है, सिस्टम को अंतिम बार कब बूट किया गया है इसके लिए लास्ट कमांड का उपयोग करते हैं। अब नेक्स्ट, बार चार्ट में डिफॉल्ट रूप से लीजेंड किस तरफ दिखाई देता है? मींस जो डाटा का एक क्राइटेरिया होता है, जो नंबर्स होते हैं, वो बार चार्ट में बाय डिफॉल्ट किस साइड दिखाई देते हैं? ऑप्शंस हैं लेफ्ट, सेंटर, राइट या बॉटम। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर।
तो इसका राइट आंसर होगा option C right. Bar chart में डिफॉल्ट रूप से लीजेंड राइट साइड में ही दिखाई देते हैं। अब नेक्स्ट, जब एक उपभोक्ता दूसरे उपभोक्ता के साथ सेवाओं का आदान प्रदान करता है तो क्या कहलाता है? बताइए। जब कोई कंज्यूमर दूसरे कंज्यूमर के साथ सेवाओं का आदान प्रदान करता है तो उसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शंस हैं यहाँ पर। ऑप्शंस में फर्स्ट ऑप्शन आपका बिल्कुल गलत है, 510 का कोई भी मतलब नहीं है। बचे हुए ऑप्शंस हैं G to C, B to B या सी टू सी। बताइए। तो ई कॉमर्स के अंतर्गत आपको मिलता है B to B, B to C, C to C, C to B. इन सभी को थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूं। दोस्तों बी टू बी का मतलब होता है बिजनेस टू बिजनेस, ठीक है, बिजनेस टू बिजनेस, जहां पर एक कंपनी दूसरी कंपनी को सेवाओं का आदान प्रदान करती है वह कहलाता है बी टू बी। दूसरा ही आपका B to C. B to C का मतलब बिजनेस टू कंज्यूमर, जहां पर किसी भी कंपनी का सीधा संबंध किसी कस्टमर से होता है, किसी ग्राहक से होता है। जैसे आप अमेजॉन, फ्लिपकार्ट का देखते हैं तो यह बी टू सी के अंतर्गत आएगा। अब ट्रिपल सी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि अमेजॉन किस सेगमेंट के अंतर्गत आता है, तो बी टू सी के अंतर्गत आएगा। फिर तीसरा है आपका C to C. C to C का मतलब कंज्यूमर टू कंज्यूमर, जहां पर किसी भी कंज्यूमर का कोई भी ग्राहक है उसका सीधा संबंध किसी दूसरे ग्राहक से होता है तो वह सी टू सी के अंतर्गत आता है। फिर इसी क्रम में है आपका सी टू बी, जहां पर किसी भी उपभोक्ता का सीधा संबंध कंपनी से होता है, मीन्स जहां पर कोई उपभोक्ता अपनी सेवा किसी कंपनी को प्रदान करता है वह सी टू बी के अंतर्गत आता है। तो यहां पर हमारा क्वेश्चन था कि कंज्यूमर कंज्यूमर को सेवाओं का आदान प्रदान करता है, तो इसका राइट आंसर होगा option D C to C. अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस मोड में कंप्यूटर सीमित कार्य क्षमता के साथ कार्य करता है? जब कंप्यूटर में कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं और हमारे सारे फीचर्स उपयोग नहीं हो पाते हैं या हमें नहीं करना है, कंप्यूटर को हम किसी तरह से चलाना चाहते हैं, तो उसके लिए किस मोड में कार्य करते हैं? Protect mode, safe mode, public mode या प्राइवेट मोड? बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा option B safe mode. Computer आपका सेफ मोड में काम करता है तो सीमित कार्य क्षमता के साथ ही काम करता है। अब नेक्स्ट, पेटीएम के डेवलपर कौन है? Who is the founder of Paytm? बताइए।
पेटीएम का आविष्कार कहाँ हुआ? यह क्वेश्चन भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। कब हुआ यह भी पूछता है। तो पेटीएम के डेवलपर हैं Vijay Shekhar Sharma, option A is right. ठीक है, विजय शेखर शर्मा ने उत्तर प्रदेश के नोएडा में पेटीएम का आविष्कार किया था। मीन्स पेटीएम कहाँ का है? तो अपने भारत का ही है, इसीलिए हम सभी को पेटीएम का उपयोग करना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। कंप्यूटर का नाम कहाँ से बदला जा सकता है? मीन्स जो उसका यूजर नेम है या जो प्रॉपर्टीज हैं उनको हम कहाँ से चेंज कर सकते हैं। आपके ऑप्शंस हैं control panel, computer name, window plus L या फिर चेंज नेम। बताइए तो कंप्यूटर का नाम कहाँ से बदला जा सकता है? इसका राइट आंसर है कंट्रोल पैनल। कहाँ से? कंट्रोल पैनल के माध्यम से कंप्यूटर के नेम को हम चेंज कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, छोटे मैसेज को पोस्ट करने के लिए कौन सी नेटवर्किंग साइट है? आपके ऑप्शंस हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप या ट्विटर। बताइए तो छोटे मैसेज को पोस्ट करने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? अब यहां पर बात हो रही है फेसबुक की, तो इन सभी के बारे में थोड़ा सा आप जान लीजिए। फेसबुक के फाउंडर कौन है? ये क्वेश्चन ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो फेसबुक के फाउंडर हैं मार्क जुकरबर्ग। कौन है? मार्क जुकरबर्ग ने फेसबुक को लॉन्च किया था, ये इसके फाउंडर हैं, प्रेजेंट टाइम पे सीईओ भी हैं। ठीक है, एक क्वेश्चन फेसबुक से ये पूछता है कि क्या फेसबुक पर लाइव वीडियो स्ट्रीम कर सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल सही है, हम फेसबुक पर लाइव वीडियो स्ट्रीम कर सकते हैं। ऐसे ही इंस्टाग्राम किससे संबंधित है, या क्वेश्चन में ट्रिपल सी में काफ़ी पूछा जाता है। तो इंस्टाग्राम आपका फेसबुक से संबंधित है और व्हाट्सएप भी प्रेजेंट टाइम पर फेसबुक से संबंधित है। अब यहाँ पर क्वेश्चन है छोटे मैसेज को पोस्ट करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ट्विटर। ठीक है, ट्विटर किसका उदाहरण है? तो माइक्रो ब्लॉगिंग का उदाहरण है। नोट कर लीजिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब देखते हैं next question, voice mail, email और ऑनलाइन सोशल नेटवर्क किसके उदाहरण हैं? और ये रहे ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर, टेली संचार, कंप्यूटर संचार, ब्रिज संचार या राउटर संचार। बताइए वॉइस मेल, ईमेल और ऑनलाइन सोशल नेटवर्क किसके उदाहरण हैं? तो आपके कंप्यूटर संचार के उदाहरण हैं। ऑप्शन बी इज राइट. ठीक है, तो आज की क्लास में बस इतना ही। Triple C crash course 500 MCQ series का ये Part-2 था, जहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट 25 क्वेश्चंस हमने आपके साथ डिस्कस किए। ऐसे ही नेक्स्ट क्लासेस में हम और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते रहेंगे, तो आप अभी ज्वाइन कर लीजिए ट्रिपल सी के इस क्रैश कोर्स को। और चैनल पर नए मेहमान हैं तो चाय कॉफी पी के जाइएगा। जस्ट I am joking भाई, चाय कॉफी नहीं पीना है आपको। जो सामने सबसे बड़े बटन है उस पर क्लिक करना है, साथ ही बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस करना है ताकि टाइम टू टाइम आपको ये सब कुछ मिलता रहे। जो भी चैनल पर अपडेट होता है तो फटाफट लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।